नमस्कार, suryanagri unique law classes के यूट्यूब चैनल पर मैं आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। बात करें जुडिशरी के एग्ज़ाम की, तो हर बार जुडिशरी के एग्ज़ाम की बात होकर रह जाती। आज हम बात करेंगे हायर जुडिशरी के एग्ज़ाम की और साथ ही साथ हम बात करेंगे एपीओ के एग्ज़ाम की। तो यहाँ पर आज हम जो चर्चा करने जा रहे हैं वो चर्चा होगी दो बातों पर, एक तो हायर जुडिशरी को लेकर और एक एपीओ के लेके। तो मुझे उम्मीद है कि कई लोग जब ऑन करेंगे तो उनको लगेगा यस यस सिट यार, ये हमारे लिए नहीं है। तो मैं बता दूं राजस्थान वालों, एमपी वालों, ये आपके लिए भी है। क्यों? क्योंकि ये जो सब्जेक्ट मैं पढ़ाने जा रही हूँ ये एपीओ के एग्ज़ाम में भी आता है। तो राजस्थान वालों एपीओ की वैकेंसी कभी भी आ सकती है और एमपी वालों एपीओ की वैकेंसी आ चुकी है, आपके यहाँ पे सिलेबस डिक्लेयर हो चुका है, सीटें अनाउंस हो चुकी हैं, तो आप तो चिंता फ्री हो जाइए। तो बंद करने से पहले रुक ही जाइए फिर से, क्योंकि कई बार होता है ना, अच्छा हायर जुडिशरी पढ़ा रही है मैम, जुडिशरी का नहीं दे रही है, पर एपीओ भी तो आ रहा है ना। तो आज जो हम चैप्टर की बात कर रहे हैं, जिस एक्ट की हम बात कर रहे हैं, वो कितने सारे जुडिशरी के एग्जाम में आता है, चर्चा करते हैं हम। राजस्थान में आएगा, वेस्ट बंगाल में आएगा, हिमाचल में है, हरियाणा में है, देन आता है हमारे पास एमपी के अंदर भी है, पंजाब के अंदर भी है, फिर आ जाता है हमारे पास। तो छः स्टेट तो मुझे एट द टाइम याद है, एक दो और हैं जो मैं वेरीफाई कर लेती हूँ। एमपी हो गया, पंजाब हो गया, वेस्ट बंगाल हो गया, इवन यस गुजरात में भी आता है और ये हमारे गुजरात में भी आता है, और एक और बच गया हमारे जो है छत्तीसगढ़, ये छत्तीसगढ़ में भी आता है, छत्तीसगढ़ में भी आता है। यानी हम जो सब्जेक्ट पढ़ने जा रहे हैं one two three five four six seven eight, eight higher judiciary में आता है। साथ ही आता है हमारे पास एपीओ के एग्जाम में, और कौन से एपीओ के एग्जाम में आ रहा है अभी हाल ही में, ये आ रहा है राजस्थान के और साथ में आ रहा है हमारे एमपी के। यानी ये सब्जेक्ट आपके काम का है। और एपीओ की वैकेंसी कभी भी राजस्थान में आ सकती है। लास्ट वैकेंसी कब आई? 2016 में। अभी क्या चल रहा है? 2020, तो अब आने की है। कब आएगा? अभी कोरोना चल रहा है, ये शांत होते ही सब वैकेंसी ही इनको निकालनी है, ठीक है। तो हमें अपनी तैयारी कंटिन्यू करनी है। तो आज हम जो एक्ट लेके आए उस एक्ट का नाम है NDPS act, स्वापक औषधि और मन प्रभावी पदार्थ अधिनियम, the narcotic drug and psychotropic substance act 1985, short में इसको बोलते हैं NDPS act. ये जो एक्ट है ये क्रिमिनल नेचर का माना जाता है। कैसा नेचर माना जाता है? क्रिमिनल नेचर का। और ये क्रिमिनल नेचर में कैसा एक्ट है? ये स्पेशल एक्ट है। कैसा एक्ट है? स्पेशल। जब हम चर्चा करते हैं ना कोर्ट की, हमारे पास कितने सारे एक्ट बने हुए हैं, तो हम जब एक्ट की चर्चा करते हैं तो सबसे पहले हम क्या बोलते हैं? हमारे पास जनरल एक्ट है जो सब पे अप्लाई होता है, फिर हम बोलते हैं लोकल एक्ट बोलते हैं ना, फिर हम स्पेशल एक्ट जो हम बोलते हैं ना स्पेशल एक्ट है। तो स्पेशल एक्ट जब जब जरूरत पड़ेगी किसी चीज़ के लिए बना सकते हैं। और स्पेशल एक्ट की ये डेफिनेशन हम कहाँ पढ़ते हैं? आईपीसी के सेक्शन नंबर 41 में। तो ये एनडीपीएस पर्पज़ के लिए स्पेशल है। ऐसे तो हमारी आईपीसी बनी हुई है, लेकिन आईपीसी पर्टिकुलर चीज़ों को लेके काम करती है, जैसे कि मिलावट हो गई 272 से लेकर, है ना, मिलावट हो गई या दूसरे उसी तरह से कोई चीज़ें हो गई, उसके लिए काम करती है आईपीसी के सेक्शन। बट NDPS के सब्सटेंस के लिए हमें एक अलग ही एक्ट बना दिया गया है और ये स्पेशल एक्ट है, तो यहाँ पर स्पेशल कोर्ट बैठता है और ये जो स्पेशल कोर्ट है उसके जो जज साहब है स्पेशल, वो जज साहब किसके इक्विवेलेंट होते हैं? हमारे सेशन कोर्ट के। किसके इक्विवेलेंट हो गए? सेशन कोर्ट के। तो स्पेशल कोर्ट की फिर अपील भी कहाँ होगी? हमारी हाई कोर्ट के पास। यहाँ तक जाने के लिए, क्योंकि मेन तो जुडिशरी में वही काम का है कि कौन कोर्ट सुनेगा, कहाँ तक जाएगा, इसलिए तो हायर जुडिशरी लेवल का ये आ जाता है। तो उसके पास जाने से पहले हम इसकी चर्चा करते कानून है क्या। साथ ही यहाँ पे हम देखेंगे कि हायर जुडिशरी के एग्जाम में पूरा एक्ट नहीं पढ़ना होता है, क्योंकि पूरा एक्ट पढ़ेंगे तो बाकी का कोर्स कब करेंगे, तो इसमें सेलेक्टेड पढ़ने होंगे कि ये मेरा क्वेश्चन बनता है ये नहीं। तो यहाँ पर जल्दी ही एडीजे की क्लासेस स्टार्ट होने जा रही है। तो यहाँ पे कई बार था कि आप एडीजे में कैसे पढ़ाएंगे, तो आज मैं बता दूं कि एडीजे के लिए हम कैसे प्रिपरेशन करवाएंगे ताकि कम टाइम में आप अच्छा कर सकें, क्योंकि आपके पास ऑलरेडी इतना सारा काम होता है, आप कोर्ट जाते हैं, जब बात करते हैं हायर जुडिशरी के तो ऑलरेडी आप सीनियर्स हैं, आपके पास परिवार की इतनी लाइबिलिटी है कि आप पूरी तरह से सब चीज़ें छोड़कर बैठकर पढ़ाई भी नहीं कर सकते हैं। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको साथ साथ पढ़ाई भी करनी पड़ेगी और आपको अपना काम भी करना पड़ेगा। आप उस काम को इग्नोर नहीं कर सकते, क्योंकि जिस जगह आप खड़े हैं ना, हम भी नहीं कहेंगे आप बैठ के कीजिए, लेकिन हाँ, आप अपने वर्क के साथ, आप अपनी प्रैक्टिस के साथ, और अगर फीमेल हैं तो घर परिवार और प्रैक्टिस के साथ किस तरह से इसको कर सकते हैं, किस तरह से इसको ईजी बनाया जा सकता है। तो यहाँ पर उतना ही पढ़ाएंगे जितने कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काम का है। लेकिन ओवरव्यू इसलिए पूरा देते हैं कि किसी चीज़ तक जाने से पहले उस पूरी चीज़ के बारे में नॉलेज होना चाहिए, वो कहता क्या है। साथ ही एपीओ के एग्जाम की हम बात करेंगे तो एपीओ साहब सुन लीजिए, आपको अपने दिमाग में बत्ती जलानी है कि मैं एज ए एपीओ बनता हूँ और वहाँ खड़ा होता हूँ तो कौन से प्रोविज़न है जो मेरे लिए काम के हैं। और मैं बता दूँ मैं आपको, एपीओ के एग्जाम में पूरा कानून पढ़ना पड़ता है, क्योंकि एपीओ साहब खड़े इसीलिए होते हैं ना कि क्रिमिनल मैटर होता है तो गवर्नमेंट के लिए तरफ से खड़े हो जाते हैं, तो एपीओ साहब को तो पूरा पढ़ना ही पड़ेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। NDPS act 1985, act number इसका 61 है। एपीओ के एग्जाम की बात करते हैं तो एपीओ में नेगेटिव मार्किंग होती है, ध्यान रखना, तो बहुत ढंग से और सावधानीपूर्वक आपको इसको रीड करना पड़ेगा। तो आता है इस एक्ट का नाम। देन टोटल चैप्टर कितने इसके पास? 6, टोटल सेक्शन 83। कब आया ये? फोर्टीन नवंबर। फोर्टीन नवंबर को क्या होता है? चाचा नेहरू जी का जन्मदिन भी होता है, तो ये फोर्टीन नवंबर 1985 को आया है। एक्सटेंड क्या है? सबसे इंटरेस्टिंग बात यहीं से स्टार्ट होती है। इसका एक्सटेंड पूरे इंडिया में है, इवन दो इंडिया के बाहर जहाँ जहाँ इंडियन जाता है वहाँ पर भी है। इवन दो इंडिया में रजिस्टर्ड जो भी हमारे शिप्स हैं, हमारे एरोप्लेन्स हैं, अगर वो कहीं और जगह भी जाते हैं और वहाँ उस ड्यूरिंग कोई भी तरह का सब्सटेंस को लेके आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हो तो उसका जुरिडिक्शन भी इंडिया में ही होगा। यही बात और कहाँ पढ़ते हैं, यही बात हमें पढ़ने को मिलती है आईपीसी याद आया, section 1, section 3, section 4। IPC भी यही कहती है, मैं इंडिया में भी अप्लाई होता हूँ, जहाँ जहाँ मेरा इंडियन जाता है मैं वहाँ पर भी अप्लाई होता हूँ, और तो और मेरे यहाँ पे रजिस्टर्ड जो चीज़ें हैं अगर उसके ऊपर चाहे इंडिया में चाहे इंडिया के बाहर कोई भी कुछ भी करता है तो मैं अप्लाई होऊंगा। तो हमारा आईपीसी और ये भी। और मैं बता दूँ आपको कि ये NDPS act स्टार्टिंग से ही जम्मू कश्मीर में भी अप्लाई होता है, अभी इसको नहीं किया, ये स्टार्टिंग से ही जम्मू एंड कश्मीर, क्योंकि जब इंडिया के बाहर अप्लाई हो रहा है तो जम्मू एंड कश्मीर में तो अप्लाई होना ही है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिए यहाँ चैप्टर 1, सबसे अच्छी बात क्या है, इसका चैप्टर 1 कह लो या इंडिया के किसी भी सब्जेक्ट में चले जाओ आप लॉ के अंदर सबका चैप्टर 1 यही है, other than constitution and other than uncodified law. तो इसका मतलब कोडिफाई लॉ के अगर जाते हैं तो सबका चैप्टर 1 यही होता है, बट इंटरनेशनल लॉ आधा कोडिफाई है आधा अनकोडिफाई है, तो इसलिए इंटरनेशनल लॉ की बात नहीं करेंगे। तो हम किसकी बात करेंगे, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की। इंटरनेशनल लॉ कहीं है, कहीं जुडिशरी के अंदर, पर बहुत सारे जुडिशरी में नहीं, एक्सेप्शन ही है, जहाँ पर वो है वो उसका एक्सेप्शन ही है, बाकी कहाँ क्या चलता है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ही चलता है। तो कॉन्स्टिट्यूशन का हमारा स्टार्टिंग जो ये नहीं है, तो कॉन्स्टिट्यूशन का प्रीलिमिनरी कहाँ दिया हुआ है, पार्ट नंबर 22 में। कहाँ दिया गया है, पार्ट नंबर 22 में। तो starting chapter number 1 preliminary section 1 2 का 3। ये चैप्टर अपने आप में वेरी इंपॉर्टेंट होता है, किसी भी कानून में जाएंगे ये चैप्टर आपको पूरी उस कानून की कहानी बताते हैं, तो ये चैप्टर तो आपको पता होना ही चाहिए। स्टार्टिंग इसका है प्रीलिमिनरी चैप्टर 1 1 2 का 3। सेकंड आता, अब यहाँ पे क्या देखेंगे, यहाँ आएगी अथॉरिटी। क्या कहते हैं, अथॉरिटीज़ एंड उनके ऑफिसर्स आएंगे 4 से 17। तो सबसे पहले स्टार्टिंग में प्रीलिमिनरी आ गया, फिर उन्होंने अपने ऑफिस बता दिए कौन कौन बैठेगा, कैसे कैसे बैठेगा, कौन कौन अथॉरिटी होगी, क्योंकि मेन यहाँ पे किसकी जरूरत है, अथॉरिटी की, जो जाके उन चीज़ों को पकड़ेगी। देन आता है चैप्टर नंबर 2A, एक नया चैप्टर जुड़ा हुआ है 2A, जो नेशनल फंड की बात करता है। ये जो फंड इसमें इकट्ठा होता है, ये फंड किसके लिए है, ताकि हम इन चीज़ों पे इम्प्रूवमेंट कैसे कर सकते हैं, कोई एडिक्शन है इस चीज़ों का तो उसको कैसे प्रोटेक्ट करा सकते हैं, यानी कहते हैं ना वर्कशॉप चलाने के लिए, अवेयरनेस के प्रोग्राम चलाने के लिए, तो फंड जो चाहिएगा वो फंड आपके कहाँ पे है, ये ये फंड कहाँ से आएगा, सेंट्रल गवर्नमेंट देगी, स्टेट गवर्नमेंट देगी, इवन तो जो बड़ी बड़ी प्राइवेट कंपनीज हैं, एनजीओज हैं, उनके पास से भी इकट्ठा किया जा सकता है। तो चैप्टर नंबर 1 कहता है प्रीलिमिनरी 1 2 का 3 2, चैप्टर नंबर 1 कहता है प्रीलिमिनरी 1 2 का 3, चैप्टर नंबर 2 कहता है अथॉरिटीज एंड उनके ऑफिसर्स कहाँ से कहाँ तक, 4 2 का 7। देन आता है chapter number 2A national fund कहाँ से कहाँ तक, 7A से 7B। एक चीज़ याद रखना, जब भी कोई चीज़ बीच में ऐड की जाती है तो उनके सेक्शंस भी ए बी से ही चलेंगे। अब बहुत सारे ऐसे कानून उठा के देख सकते हैं जहाँ पे ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी। नाउ चैप्टर नंबर 3 के तब हम क्या करेंगे, इन पर कंट्रोल करना स्टार्ट करेंगे। तो कहते हैं प्रोहिबिशन, कंट्रोल एंड रेगुलेशन, कौन करेगा, कैसे करेगा, क्या उसकी प्रोसेसर होगा, 8 से 14। यहाँ पे हम पढ़ेंगे कि आप ऐसे कौन से सब्सटेंस हैं जिनकी आप खेती कर सकते हैं, कौन से ऐसे सब्सटेंस है, क्योंकि जो मेडिकल पर्पज़ के लिए भी यूज़ की जा सकते हैं तो वहाँ आपको परमिशन मिलेगी कि आप ये ये यूज़ कर सकते हैं। लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसका यूज़ नहीं कर सकते, जैसे सेक्शन 11 पढ़ेंगे, 12 पढ़ेंगे, 13 और 14, 14 बड़ा काम का है, डेकोरेशन के लिए जिन चीज़ों का यूज़ किया जा सकता है वो सब्सटेंस आप जो हैं उसकी क्रॉप्स बना सकते हैं, कर सकते हैं, तो वो हम पढ़ेंगे 8 से 14। अब आप कहेंगे क्या मैडम हमारे एग्जाम पॉइंट से काम का है, यही तो बताना है कि कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा भी हैं, तो क्या वो एग्जाम में आएगी या नहीं, वो कैसे हमें स्किप करनी वो हमें देखना है। तो चैप्टर नंबर 1 कहता है प्रिलिमिनरी 1 2 का 3। चैप्टर नंबर 2 कहता है हमारे ऑफिसर्स आ जाएंगे, अथॉरिटीज़ आ जाएगी हमारी, कहाँ से कहाँ तक, चैप्टर 4 से लगा के हमारे पास आता है 6 7 तक, 3 है। Then chapter number 2 ए कहता है नेशनल फंड, 7 ए से 7 बी, और देन आता है हमारे पास prohibition, control and regulation, section number 8 से 14। अब जो काम की चीज़ें हैं जो आप सबको पढ़नी मैंडेटरी है वो है चैप्टर नंबर 4 और चैप्टर नंबर 5। यहाँ से जो सवालों की बौछार होगी उसकी कोई काउंटिंग नहीं होती है। चैप्टर नंबर 4 कहता है फाइनली आपने ऑफेंस किया, हम आपको पेनल्टी देंगे। तो हमारा काम क्या है, जो ऑफेंस करके आएगा उसको पेनल्टी देना। एज ए जुडिशियल ऑफिसर भी यही काम है और एपीओ साहब का काम है उनको सजा दिलाना। तो कहता है चैप्टर 4 ऑफेंसेस एंड पेनल्टीज 15 से 40। चैप्टर नंबर 1 प्रिलिमिनरी 1 2 का 3, चैप्टर नंबर 2। आगे जाने से पहले कई बच्चों के मैसेजेस आते हैं, आप रट्टाफिकेशन कराते हैं, तो भाई पार्लियामेंट ने मना कर रखा है कि कानून का इंटरप्रिटेशन अपनी मर्जी से ना करें, तो फिर याद ही कराना पड़ेगा। ए बी सी डी को अपनी भाषा में बोल के दिखा बेटा। तो आपको तकलीफ हो रही है कि मैम रट्टाफिकेशन कराती, फिर भी मैम की वीडियो क्यों देखते हो? मैं तो निवेदन करूँगी उन बच्चों से जिनको मेरे रट्टाफिकेशन से प्रॉब्लम है, जिनको मेरी लैंग्वेज से प्रॉब्लम है, जिनको मेरे सिलेक्शन नहीं होने से प्रॉब्लम है, कृपया वो मेरे वीडियो ना देखें, टेंशन ना करें, क्योंकि मैं फिर से कहूँगी एक बार बैठ के इंटरप्रिटेशन जरूर पढ़िएगा। इंटरप्रिटेशन क्लियर कहता है कि लॉ को आप, यानी वो जुडिशरी को बोलती है कि लॉ को आप अपनी भाषा में इंटरप्रिटेट नहीं करेंगे। तो जब जुडिशरी को प्रोहिबिटेड है तो हम कौन होते हैं अपनी भाषा में इंटरप्रिटेशन करने वाले? और कानून में क्लियर है, आपने जुडिशरी का एग्जाम दिया होगा, जुडिशरी के एग्जाम कहते हैं रट्टाफिकेशन होगा, कंटेंट हमारे लॉ के होंगे तो मार्क्स देंगे, आपकी भाषा में लिखोगे तो नंबर नंबर कौन मिले लाट है, ठीक है। तो फिर मैं फिर याद करा रही हूँ, क्योंकि मैं जैसे रिविज़न करा रही हूँ ना तो मुझे क्लिक किया कि मैम तो रट्टाफिकेशन कराती, कहीं बार रट्टाफिकेशन काम आ जाता है, क्योंकि वकील साहब इतना काम कर लिया, इतना काम कर लिया, कंसेप्ट तो खुद ही क्लियर हो गए, लेकिन कंसेप्ट में कानून भी तो लगाना पड़ेगा। चलिए रट्टाफिकेशन की बात पे एक बात आई मेरे को याद, गांव का आदमी हो या शहर का आदमी हो, लॉ पास आउट हो या लॉ पास आउट न हो, फिर भी वो यही कहेगा कि फलाने आदमी पर 302 चल रहे हैं, उसने ये तो नहीं का मर्डर का केस चल रहा है। 302, क्योंकि वो लॉ की सेक्शन है, उसको याद है 302 चल रहा है। आज उसके ऊपर 325 का मुकदमा हो गया, वो 325 किसकी बात कर रहा है? उसके ऊपर 498 ए चल रहा है। क्या है 498 है? रटना ही पड़ेगा, अपनी भाषा में बदल नहीं सकते। ठीक है, चलिए फिर से, क्योंकि रिवीजन कराने की मेरी आदत है और जब चीज़ें याद हो जाएगी तो चीज़ें खुद ही समझ में आ जाएगी। कई बार आप देखिएगा, पढ़ने बैठते हैं ना, आपको समझ ही नहीं आ रहा वो कानून कहना क्या चाहते हैं, लेकिन यदि आपने एक बार उसको याद कर लिया खुद से ही याद हो जाएगा। जैसे सेक्शन 34 IPC पढ़ना का भी, उसमें कहीं विराम नहीं है, और जब आप याद करेंगे ना वो आपसे वैसे ही आपके मुंह से निकलेगा जैसा कि वह एग्जैक्ट लिखा हुआ है। तो that is not a रट्टाफिकेशन, ये कानून की लैंग्वेज है। सेक्शन नंबर 11 आप जाइए इंडियन एविडेंस एक्ट, जब भी पढ़ेंगे ना वो एज it is वैसे ही याद होगी जैसे वहाँ लिखी हुई है, क्योंकि आप उस चीज़ को चेंज नहीं कर सकते। वो जो बात कह रहा है एकदम सही है और ब-, कानून बनाने वाले ने बहुत सोच समझ के बनाया। ठीक है, तो याद करने को अगर तुम रट्टाफिकेशन कहते हो तो ठीक है यार, चलो रटते हैं। तो chapter number 1 preliminary, section number 1 2 का 3। चैप्टर नंबर 2 कहता है मेरे अथॉरिटीज़ और ऑफिसर्स आएंगे 4 टू 7। चैप्टर नंबर 2 ये कहता है हम फंड्स अवेलेबल कराएंगे जो हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट भी दे सकती हैं, उनकी फंड की प्रोसेसर से ले सकता है, सेवन ए से सेवन बी। और देन चैप्टर नंबर 3 कहता है प्रोहिबिशन, हम करेंगे आपके ऊपर कंट्रोल करेंगे, हम आपका रेगुलेशन करेंगे 8 टू 14। फिर भी आपने ऑफेंस किया, ऑफेंस तो हम आपको पेनल्टीज देंगे 15 से 14। नाउ आप पकड़े गए, हम आपके ऊपर प्रोसीजर चलाएंगे 41 से 68, यानी आपको सजा मिलेंगे देंगे। अब आपके पास जो मटेरियल है उस मटेरियल का क्या करेंगे, तो चैप्टर नंबर सिक्स फाइव ए कहता है हम उसका फॉरफीचर करेंगे। क्या करेंगे उस मटेरियल का फॉरफीचर। इसी फॉरफीचर की हम बात करें, इसी मटेरियल की, यानी ऐसी कोई मटेरियल जो आपके पास नहीं रह सकती, जो प्रोहिबिटेड है, तो उसका फॉरफीचर कर लिया जाता है। ऐसा ही एक प्रोविज़न हम पढ़ते हैं जो NDPS से रिलेटेड नहीं है, लेकिन इसके अदर देन, क्योंकि ये तो यहाँ आ गया, NDPS खुद बन गया, तो ये फॉरफीचर की जरूरत नहीं पड़ी। लेकिन एक फॉरफीचर हम पढ़ते हैं crpc में, जहाँ पे आपके पास ऑप्शंस जो बुक्स होती हैं या डिफेमेशन जैसी चीज़ें होती हैं या 124 ए IPC sedition से रिलेटेड कोई मटेरियल रहता है, उसको भी फॉरफीचर किया जाता है, अर्थात जो जिसे सरकार लेकर चली जाती है उसे कहते हैं फॉरफीचर 68 ए से 68 जेड तक। अब देखिए एक चीज़ और, कितने टोटल सेक्शन थे? 83, 26 सेक्शन यहाँ जुड़ गए, 26, दो सेक्शन यहाँ छूट गए, 27 28। ये कहने को दिखता है 83, चला गया 100 के पार। तो ये हमें कई बार ऐसे उल्लू बना देते हैं, अंदर ही अंदर इतनी चीज़ें एक्स्ट्रा दे देते हैं कि वो एक्स्ट्रा हो ही जाती है हमारे। तो चैप्टर सिक्स फाइव पे कहता है कि अगर तुम ऑफेंस करोगे प्रोसीजर में, तेरे पास जो भी मटेरियल है हम उसका फॉरफीचर कर देंगे। और देना था चैप्टर 6 मिसलेनियस, क्या कहता है 69 से 83, यानी सब कुछ खत्म। तो अब देखिए जनरली कानून में क्या होता है, स्टार्टिंग प्रीलिमिनरी से स्टार्ट होता है और लास्ट ख़त्म मिसलेनियस से होता है, तो यहाँ पर भी लास्ट मिसलेनियस से ख़त्म होता है। तो ये एक छोटा सा प्रोसीजर बताता है कि ये आपको इंट्रोडक्शन दे रहा है, फिर ये आपके अपने ऑफिसर से मिला रहा है, फिर नेशनल फंड दिला रहा है आपको, ताकि आप उस पर कंट्रोल करने के लिए नई नई प्रोसेस अपना सको। फिर भी करता था आपको ऑफेंस होगा, आप पेनल्टी दीजिए, पेनल्टी के लिए आप प्रोसीजर कीजिए, चीज़ें अगर लेनी पड़े तो फॉरफीचर कीजिए और कहानी को ख़त्म कीजिए, लेकिन इस ऑफेंस को होने से रोकिए, क्योंकि ये ऑफेंस बहुत उल्टे पुल्टे काम करवाता है। आप देखिए ना, एक बंदा नशे की हालत में क्या कर देता है, किसी का रेप कर देता है, मार देता है। एक केस भी है इसके ऊपर जिसके अंदर उसने उसके मुंह पे हाथ रख दिया था और उसने कहा कि मुझे तो होश ही नहीं था कि मैंने क्या काम किया है। और ये केस अपने पास पब्लिक प्रोसिक्यूटर वर्सेस बीएड करके केस है जो आप पढ़ते हैं सेक्शन नंबर 85 ऑफ इसके अंदर आईपीसी के अंदर पढ़ते हैं। तो और कहीं बार ये जो ऑफेंसेस हैं ये किस लेवल तक जाता है कोई सोच नहीं सकता, इनको रोकना भी बहुत ज़रूरी है। इवन तो हम इसमें पढ़ेंगे आपको ट्वेंटी ईयर्स तक की पनिशमेंट मिलेगी, यानी कहीं ना कहीं तो मुद्दा बहुत खतरनाक वाला ये है। सबसे बड़ी दिक्कत क्या है इसकी, कॉलेज के बच्चों के साथ हो रहा नुकसान, उनको कैसे रोका जा सकता है। कॉलेज के बाद ड्रग्स मिल रहे हैं, यानी बच्चा घर से पढ़ने जाता है, माता पिता उसको घर से पढ़ने के लिए भेज रहे दूर, और बच्चा क्या करता है ट्वेल्थ के बाद जाता है। मोस्ट ऑफ लॉ स्टूडेंट तो स्पेशली देखने को मिलेंगे आपको, और बाद में जो हालत होती है ज़िंदगी भर के लिए रोना है। ये सब चीज़ें मार्केट में अवेलेबल हो रही है, इनको कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं, कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, इन सब के बारे में यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें हम देखेंगे। देन आता है आपके पास chapter number one preliminary, section one two और थ्री। सेक्शन वन कहता है शॉर्ट टाइटल, टू कहता है डेफिनेशन क्लोज, और थ्री कहता है लिस्ट, अर्थात वो लिस्ट बनेगी कि कौन सी चीज़ जो है एनडीपीएस को प्रोहिबिटेड करती है, क्योंकि हमारा जो मेडिकल रिलेटेड जितना भी मटेरियल है वो भी इन्हीं चीज़ों से बनता है। कुछ चीज़ें हैं जो मेडिकल पर्पज़ से यूज़ आती है, तो हम किसी भी चीज़ को पूरी तरह से बैन नहीं कर सकते हैं क्योंकि अच्छाई भी जुड़ी है, बट कहीं बार अच्छाई के साथ जो है बुराई जुड़ जाती है तो वो हानिकारक हो जाती है। तो यहाँ पे बात करेंगे लिस्ट कौन प्रिपेयर करेगा, यहीं से जहाँ पर प्री का एग्जाम का क्वेश्चन आता है वो एग्जाम यहाँ से निकल के आएगा। तो section one short title extend commencement, पूरा का पूरा सेक्शन वन मैंने ऊपर लिख रखा है। सेक्शन टू डेफिनेशन क्लोज, अब टोटल इसमें ट्वेंटी नाइन डेफिनेशन है, ऐसे ए बी सी देखो तो बहुत ज़्यादा है, पर नंबरिंग से ट्वेंटी नाइन है। अब क्या पूरी ट्वेंटी नाइन पढ़नी है, क्या पूरी twenty nine exam point of से काम की? नहीं। तो अब उसमें से चूज करना है कि कौन सी मेरी एग्जाम आएगी, कैसे पता करेंगे, उस पता करने के पीछे क्या है, उस पता करने के लिए पीछे बहुत मेहनत करनी पड़ती है, बहुत रिसर्च करना पड़ता है, तब जाके पता चलता है बस यही सेक्शन जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काम किया है। जैसे छोटा सा मैंने एक एग्जाम्पल दिया है कि हमने एडिक्शन, एडिक्ट कौन है उसको पढ़ना है, कैनबिस क्या है, हमारे पास कॉमर्शियल क्वांटिटी क्या है, इसमें तीन चीज़ें पढ़ेंगे हम। कॉमर्शियल क्वांटिटी क्या है, हमारी वाणिज्यिक मात्रा क्या है, फिर वाणिज्यिक से ऊपर और फाइन अधिकतम से मात्रा से नीचे क्या है, इन तीनों की जो तीन डेफिनेशन है ये हमें पता होनी चाहिए। और यही हमारा जो मेन चीज़ है वो यही हमारा बताता है कि ये कौन-कौन सी हमारी मात्राएं होती हैं। तो सबसे पहले आती है वाणिज्यिक मात्रा जो दे रखी है हमारी सेवन ए के तहत दे रखी है। देन आता है हमारे पास ट्वेंटी थ्री ए अल्प मात्रा। अल्प मात्रा कहाँ पढ़ेंगे, ट्वेंटी थ्री ए में। कहाँ चला गया हमारा सेवन ए, ट्वेंटी थ्री ए में। तो एक कमर्शियल आता है, एक ये आता है और एक दोनों के बीच का आता है, और तीनों के लिए पनिशमेंट डिफाइन की गई है। यही तीन वो चीज़ें हैं जो हमें बताएगी कि वाणिज्यिक मात्रा में आपको प्रोबेशन का बेनिफिट मिलेगा या नहीं, कंपाउंडेबल होगा या नहीं होगा। फिर आता है हमारे पास अल्प मात्रा, स्मॉल क्वांटिटी की बात करेगा, वो जो है कंपाउंडेबल है या नहीं, प्रोबेशन का बेनिफिट मिलेगा नहीं, और इनके दोनों के बीच की कंडीशन में क्या रहेगा, ये सारी चीज़ें हम इसमें देखेंगे। साथ ही साथ आता है हमारे पास, तो कुछ लिखा है मैंने सेवन ए सेवन बी के लगे, तो कुछ ही हमारे पास चुनिंदा है जिनको हमें पढ़ना है। स्पेशली बाकी चीज़ें आए ना आए हमें ये पता होना चाहिए जो कानून का नाम है उनकी परिभाषा कहाँ है। तो इनकी परिभाषा है सेक्शन फोर्टीन और सेक्शन ट्वेंटी, यानी टू का फोर्टीन और टू का ट्वेंटी थ्री, ये हमें पता होना चाहिए। तो जब भी आप कोई कानून पढ़ते हैं तो आपके पास क्या पता होना चाहिए, उस कानून को बनाने का ऑब्जेक्ट क्या था, उस कानून का नाम क्या है, नाम के लिए उसकी डेफिनेशन क्लोज कहाँ दे रखा है, और डेफिनेशन क्लोज के अलावा मुझे उसका कोर्ट की बात, जैसे मैंने बताया था कि इसके अंदर स्पेशल कोर्ट बैठता है और स्पेशल कोर्ट के अंदर कौन होता है हमारे पास, सेशन कोर्ट, क्योंकि special court equivalent session court होता है। ये हमने कई बार चर्चा भी की है, ये चर्चा हमने की है crpc के सेक्शन नंबर सिक्स में भी, याद है अगर आपने मेरा देखा है तो हमने crpc के सेक्शन नंबर सिक्स में भी हमने इसी की चर्चा की थी कि वहाँ पर सेशन कोर्ट होता है, तो सेशन कोर्ट किस तरह से काम करता है। तो इसी तरह से इस चैप्टर को हम आगे ले जाएंगे, अगले सेशन में आपको इसका डिटेल भी पढ़ाएंगे। और उसके बाद जैसे कि मैंने आपको बताया है कि जल्द ही हम लोग स्टार्ट करें, जल्द का मतलब डेट दे ही देती हूँ मैं आपको, हम लोग पंद्रह मई से, कितने तारीख से, पंद्रह मई से एडीजे के बैच स्टार्ट कर रहे हैं। तो आप लोग उस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इस क्लासेस के लिए अधिक जानकारी के लिए कॉल कर सकते हैं। ये क्लासेस ऑनलाइन होगी क्योंकि मुझे पता है कि हमारे पास इतना समय नहीं है कि आप यहाँ आ सके। रीज़न ये है ना, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि काम भी करना होगा साथ साथ, तो यहाँ पर बुलाना पॉसिबल नहीं है, आपका आना भी पॉसिबल नहीं है। तो पंद्रह मई से एडीजे की ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हो जाएगी। इस ऑनलाइन क्लासेस कैसे चलेगी, क्या इसका ड्यूरेशन होगा, कितनी इसकी फ़ी होगी, इन सब के लिए इसकी अधिक जानकारी के लिए आप कॉल कर सकते हैं double nine five zero five seven double four six zero पे। इस पर आप कॉल करके अधिक जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ जुडिशरी की भी हमारी क्लासेस चलती हैं, जुडिशरी की टेस्ट चलती हैं, वो ऑनलाइन भी है ऑफलाइन है। उनके लिए आप सलाह लेने के लिए, उनके बारे में जानकारी लेने के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं, इस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। आज के लिए धन्यवाद।